इससे पहले के वीडियो लेक्चर में हमने लिब्रिलिस्म को बहुत जैसे समझा और आज हम इंडिविजुलिस्म में इस बैक्टिवाद को समझने वाले हैं तो हलो फ्रेंड्स मैं हुरश में और आप देख रहे हैं पॉलिटिकल साइंस इन 10 मिनिट्स जहां मैं आपको पॉलिटिकल साइंस के कॉंपलेक्स कंसेप्ट को बहुत ही इसली समझाने वाली हूँ तो आएए शुरू करते हैं इस वीडियो लेक्चर को जैसे कि यह हमें नाम से ही क्लियर हो रहा है कि यह इंडिविजुल की बात करता है मतलब जो इंडिविजुलिजम की जो आइडिलोजी है वो इंडिविजुल को इतना कैबिबल मानती है कि उसके according कोई भी वेक्टी अपने इंट्रेस्ट को फुल्फिल करने में इतना कैबिबल है कि उसे extended państwa ke जरुरद नहीं है मतलब उसको किसी भी ऐसे चीज के जरुरद नहीं है जो कि उसे रेस्ट्रिक्ट करें मतलब यहां पर जो इंडिविजुल ए उसकी आइडिन्टिटिटी या इंडिविजजिल को इतना बड़ा दिखा दिए गया है या इतना importance दे दिया गया है कि यहां पर बाकी सारे institutions चाहे वो state हो या other society के other institution हो उसकी importance human या individual से कम कर दी गया है मतलब यहां पर directly यह कह दिया गया है कि यतने भी institution होते हैं या state होता है वो humans के लिए ना कि humans state के लिए अब तक यह होता आ रहा था कि state के पास बहुत पावर होती थी और यह माना जाता था कि अपने अपने state ही सब कुछ है humans जो है या जो state के जितने ही citizens है उनको जीना या मरना है तो state के लिए जीना या मरना है लेकिन अब क्या बोल दिया गया है जस्ट उल्टा बोल दिया गया की आइडिलोजी के पीछे बेसिक आइडिया को देखें तो यहां पर यह बोला जाता है कि जो इंडिविजुल का इंट्रेस्ट है वो सबसे इंपोर्टन है इसलिए सोसाइटी और स्टेट को उसे प्रोटेक्ट करना चाहिए वैसे अगर हम इंडिविजुलिजुलिज्म की इसा कि हम ने कि पढ़ंब पहले हैं लिए क्लासिकल ओमेनिजू से यहां इसी इसी को ही परिटक्ट करने के लिए जहां हम देख रहे थे कि free market और limited government जैसे concept की बात हो रही थे वही हम social contact theory में भी देखते हैं कि political individualism को कैसे बढ़ावा दिया जाता है जहां पर state जैसे institution सिर्फ इसलिए existence में आते हैं क्योंकि उनका काम होता है individual को protect करना sometimes ये भी कहा जाता है कि individualism जैसे ideological emergence इसलिए भी हुआ तकि market capitalism को defend के जा सके market capitalism को individualism के नाम पर बढ़ावा दिया जा सके वहीं अगर हम इसका ideological definition देखे तो ये व्यक्ति को या individual को एक rational creature मानता है और यही individualism की philosophy हमें John Locke और Adam Smith के major writings में भी दिखाई देती है जिसके according हम देखते हैं कि individualism को एक theoretical base मिलता है और अगर हम इसे थोड़े और deep में देखे तो हमें यहाँ पर ये जो individualism की philosophy है वो two notions के साथ जुड़ी हुई है जिसमें पहला है self-reliant और self-interest और वहीं दूसरा है कि सभी वैक्ति समान है और सबका equal moral status है जाहे वो किसी भी race का हो, religion का हो, nationality का हो या कोई भी social position hold करता हो या वो कहीं से भी belong करता क्यों ना तो overall हमने ये देखा कि कैसे ये human या individual को इतना ज़्यादा support कर रहा है तो आई अब इसके कुछ characteristics को भी discuss कर लेते हैं अगर आप किसी भी concept या ideology की characteristics को याद रख लेंगे ना तो उस concept को याद रखना बहुत easy हो जाता है इसलिए मैं एकसर characteristics को अलग से discuss करती हूँ तो हम इसके characteristics को discuss कर रहेते हैं तो इसमें पहला है moral worth of their individual मतलब यह एक ऐसी political और social ideology है जो एक व्यक्ति के moral value को establish करती है क्योंकि इससे पहले हमने तो यही देखा है कि state का control होता था हर चीज़ पे और state ही सब कुछ होता था लेकिन individualism की ideology के बाद हमें यह देखने को मिलता है कि अब human को सबसे ज़दा importance दी जाती है वहीं इसका दूसा characteristics है कि हर व्यक्ति अपने आप में unique होता है और self-reliant होता है तो वहीं अगर हम इसके तीसरी विशिष्टा देखें तो यह कहता है कि government को individual के matters से दूर रहना चाहिए क्योंकि हम पहले ही जानते है कि government का का काम क्या होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को control करने की कोशिश करता है और अगर government अगर individual के matters में interfere करने लगी की तो इससे क्या होगा जो individual का maximum freedom है वो ensure नहीं हो पाएगा इस वज़े से यह government को individual affairs से दूर रहने की बात करता है वहीं इसके अगले विशिष्टा है कि यह collective interest से ज़्यादा individual interest को promote करता है और वहीं वो collective well-being से ज़्यादा personal well-being की बात करता है और इस तरह हम देखते हैं कि जो individualism की ideology है वो maximum freedom of maximum individual right की भी बात करती है और सांत ही साथ यह कहती है कि किसी भी व्यक्ति की identity कोई group decide नहीं करेगा व्यक्ति की identity उस व्यक्ति से होगी ना कि किसे group से होगी तो आईए अब ब्रीफ में हम moral individualism को भी समझ लेते हैं यह जो individualism का philosophical principle है वो advocate करता है कि कोई भी व्यक्ति या individual अपने आप में साधी होता है means an individual is an in itself इसलिए human beings से ज़्यादा कोई भी चीज valuable नहीं है इसलिए individual पर कोई obligation भी नहीं लगा सकता और इसी moral individualism में गांधी जी ने स्वराज का concept दिया था जहाँ पर हम जानते हैं कि स्वराज का शाबदिक मतलब होता है self-rule, self-government या self-determination जैसे कि हम पहले ही जानते हैं कि यह जो term popular हुआ था वो हमारे Indian independent struggle के time popular हुआ था और गांधी जी ने इसके meaning और scope को expand किया था जिसके तहत गांधी जी खुद की confidence, self-worth, potential को explore करने की बात करते हैं तो इस प्रकार आज हमने जाना कि individualism की philosophy क्या है और यह किस तरह emerge होती है और यह कैसे human को या कहें individual को value, individuals की value establish करती है अगर आपको इसी तरह political science के important concepts से related और में वीडियो देखने हैं तो please do like, share and subscribe my channel it is my small initiative towards spreading knowledge